मेरे प्रीय बेहनों और भाईयों रोटी, कपड़ा और मकान जनता की बुन्यादी आवर सकता हैं सब को भुजन मिले और इसलिए लगभग देश के 80 करोड बेहनों और भाईयों को प्रधान मंत्री जी निसुल्क रासन देने का काम तर नहीं कोई बिना पक्के मकान के ना रह है हर गरीब के पास पक्का मकान हो इसलिए प्रधान मंत्री जी प्रधान मंत्री आवास योजना चला रहे और मुझे प्रसंदता है गर्भ भी है कि 2 करोड 95 लाख मकानों को बनाने का लक्ष 2024 तक रखा गया था उनमें से 2 करोड 65 लाख मकान पूरे हो गए बाकी पर काम जा जारी है जहिन इसके बाद भी कई भाई पहन ऐसे छूट गए जिनके पास पक्के मकान नहीं थे इसलिए प्रधान मंत्री जी ने फैसला किया कि जो सेस गरीब बच गए हैं उनके भी पक्के मकान बनाये जाएंगे दो करोड मकान ग्रामीड च्षेत्रों में बनें एक करोड रुपया से जादा खर्चा होगा प्रधान मंत्री आवास योजना के वली योजना नहीं जन्ता की जिन्दगी बदलने का अभियान और इसलिए अब इस योजना के तहट भाई और भेनों को मकान फिर से मिलने बाले बहिस करण की जो सूची थी पात्रता की सूची इ में करें कि कोई लाभार थी जो गरीब है ना छूते कोई गरीब भाई वैन ना चूते जिए गर दो पर्या बाहन है तो पहले मकान के लिए पात्र नहीं होता था लेकिन आप वह पात्रता की श्रेनी में आगया मोटर वाली वोट अगर किसी के पास है नाविक के पास थी अब इस योजना के पात्र होंगे इस अफसर पर ग्रह प्रिवेस का कारिकम भी होगा और इसी अफसर पर 2018 की आवास प्लस की सूची पर जिन भाई बहनों के नाम छूट गए हैं उनको जोडने का अभियान भी सूच किया जाएगा इस अफसर पर जिन भाई और बहनों को मकान की किस्त मिलेगी एकाउंट में आएगी उनको मैं बढ़ाई देता हूँ यह पूरा विश्वास है तो प नब्य से पंचानवे दिन की मंद्रेगा की मजचूरी भी मिलेगी सोचाले के लिए अलग से पैसे मिलेगी घर में उज्जुला रसोई जयस कनेक्शन भी मिलेगा प्रधान मंत्री मुफत सूर्य घर योजना का भी लाब मिलेगा स्टोलर पैनल बुचा के योजना एक है ल झाल